हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं ऋचा। फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर, that is U G C net J R F by Richa. Friends, इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करने वाली हूँ mathematical reasoning के कुछ जो क्वेश्चंस हैं, जो mathematical reasoning के आपके ट्वेंटी ट्वेंटी वन के जो क्वेश्चंस हैं वो मैं यहाँ पर शेयर करने वाली हूँ। तो बेसिकली जो mathematical reasoning एक आपके में यूनिट है जो कि यूनिट फाइव है, वहाँ से ये सभी क्वेश्चन आते हैं। तो हर बार फाइव क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। इसमें कैसे क्वेश्चन होते हैं, जैसे सीरीज़ के क्वेश्चन होते हैं, नंबर सीरीज़ हो गई, लेटर सीरीज़ हो गई, अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ हो गई। तो उसमें नेक्स्ट टर्म फाइंड आउट करना है या रॉन्ग टर्म फाइंड आउट करना है, वो mathematical reasoning में आता है आपका, जो सीरीज़ वाली चीज़ें हैं, ठीक है, नंबर सीरीज़ और लेटर सीरीज़। कोड्स और रिलेशनशिप से भी क्वेश्चन आते हैं, ब्लड रिलेशन से भी क्वेश्चन आ जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे दिया हुआ है मैथमेटिकल aptitude. Mathematical aptitude जो होता है उसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं कि आपको जो फंडामेंटल्स हैं Maths के वो पता होने चाहिए, जैसे कि प्राइम नंबर क्या होता है, ठीक है, उसके बाद परसेंटेज निकालना आना चाहिए, एवरेज, प्रॉफिट एंड लॉस से क्वेश्चन होते हैं, टाइम डिस्टेंस से क्वेश्चन होते हैं, वर्क एंड टाइम से क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, एस आई सी आई से क्वेश्चन होते हैं, यानी कि सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट जो होता है उससे क्वेश्चन होते हैं, रेशियो एंड प्रपोर्शन से क्वेश्चन होते हैं। तो इस तरह के जो भी क्वेश्चन है वो आपके mathematical reasoning के क्वेश्चंस होते हैं और हर बार पांच क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। ये आ, मतलब ये काफ़ी स्कोरिंग यूनिट है अगर आप इसको थोड़ा सा ध्यान से समझ लें तो, ठीक है। तो मैं इसी के क्वेश्चंस को जो ट्वेंटी ट्वेंटी वन के जो क्वेश्चंस हैं वो यहाँ पे आपके साथ शेयर करूँगी और विद मतलब प्रॉपर फंडामेंटल्स के साथ, जैसे कि आपको सब चीज़ एकदम अच्छे से क्लियर हो जाए, कहीं पे कुछ भी गैप ना रहे। तो ये देखिए यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन इसमें क्या कहता है, find the average of all prime numbers between the seventy to ninety. यानी कि ये कहता है कि हमें क्या फाइंड आउट करना है, हमें एवरेज निकालना है जितने भी प्राइम नंबर आते हैं सेवेंटी से नाइन्टी के बीच में, ठीक है। तो यहाँ पर दो चीज़ें हमें आनी चाहिए, ठीक है। पहले तो हमें पता होना चाहिए कि हम प्राइम नंबर कैसे निकाल सकते हैं। तो प्राइम नंबर निकालने का मतलब क्या हुआ कि वो नंबर हमें बताने हैं जो कि किसी और से डिविजिबल ना हो, ठीक है, वो नंबर आपके प्राइम नंबर होंगे। तो देखिए इसको निकालने का जो तरीका है वो आप ऐसे देख सकते हैं कि बेसिकली जो आपकी इनिशियल जो टेबल होती है या इनिशियल जो वन से लेकर के जो टेन तक के जो भी नंबर है, अगर उन वो ही ज़्यादा, मतलब क्योंकि वो सबसे छोटे नंबर होते हैं तो वो ज़्यादा नंबर को काटते हैं, ठीक है, या फिर उनका आप देखें तो ज़्यादा मल्टीपल मिलता है। तो जब भी आप चेक करें ना तो वन से टेन तक के नंबर को चेक कर लें, ठीक है, वन टू टेन तक के नंबर को चेक कर लें और आप क्या देख सकते हैं, इलेवन, थर्टीन इस तरह के जो नंबर हैं अगर उससे वो डिविजिबल है। अगर आप इतना भी चेक कर लेंगे तो आपको काफ़ी आइडिया लग जाएगा कि हाँ ये प्राइम नंबर है, जिससे कि एक्स्ट्रा या गलत कोई ना हो, इसलिए मैं बता रही हूँ। वैसे तो निकालना बहुत आसान है। तो देखिए अगर आप यहाँ पे सेवेंटी से नाइन्टी के बीच में देखते हैं तो सबसे पहले आपका प्राइम नंबर आता है सेवेंटी वन, ठीक है। सेवेंटी टू तो डिविजिबल होगा, सेवेंटी थ्री, सेवेंटी थ्री भी प्राइम नंबर हो जाएगा। अभी हम सिर्फ बता रहे हैं कि जो प्राइम नंबर आएंगे सेवेंटी टू नाइन्टी के बीच में, हम उनको देख रहे हैं। तो सेवेंटी वन हो गया, सेवेंटी थ्री हो गया, सेवेंटी फोर डिविजिबल होगा, सेवेंटी फाइव डिविजिबल होगा, सेवेंटी सिक्स ये भी डिविजिबल होगा, सेवेंटी सेवन अलेवन से डिविजिबल होगा, सेवेंटी एट ये भी, देखिए लास्ट में टू फोर सिक्स एट आ रहा है तो वो सभी डिविजिबल होंगे, फाइव और ज़ीरो है तो वो भी डिविजिबल होंगे, उनको आपको स्किप कर ही देना है, ठीक है। उसके बाद आपको चेक कर लेना है कि टेन या थर्टीन के टेबल से तो नहीं कोई डिडक्ट हो रहा है, ठीक है। तो सेवेंटी वन, सेवेंटी थ्री, हम सेवेंटी सेवन तक पहुंच गए थे, सेवेंटी सेवन जो है अलेवन से डिविजिबल है, सेवेंटी एट ये भी डिविजिबल होगा और सेवेंटी नाइन जो होगा ये आपका प्राइम नंबर हो जाएगा। फिर देखते हैं आगे eighty one, eighty, eighty one divisible है, नाइन की टेबल में आता है एटी वन, एटी वन हो गया, eighty two, eighty three, eighty three आपका किसी से भी डिविजिबल नहीं होगा, ठीक है। एटी फोर डिविजिबल है, eighty five, eighty six, eighty seven, eighty eight ये भी डिविजिबल है। देखिए एटी सेवन आपको लग रहा होगा कैसे डिविजिबल है, एटी सेवन में बताती हूँ। अगर इसको मैं ऐड कर लूँ ना एट प्लस सेवन तो ये कितना हो जाता है, फिफ्टीन हो जाता है, ठीक है। जब भी आप कोई भी नंबर देखें और उसको डिवाइड करके उसको ऐड करके देख लें, ठीक है, अगर ऐड करें और उसका सम उसका सम अगर थ्री की टेबल में आता है तो इसका मतलब है वो थ्री से डिविजिबल होगा, ठीक है। तो जो एटी सेवन है वो भी डिविजिबल हो जाएगा, एटी सेवन, एटी एट वो अलेवन से डिविजिबल है और एटी नाइन, एटी नाइन जो होगा आ, वो आपका यहाँ पे प्राइम नंबर हो जाएगा, ठीक है। तो कितने प्राइम नंबर हो गए, one two three four five, five जो है हमारे प्राइम नंबर हो गए। अब हमें क्या करना है एवरेज निकालने के लिए, एवरेज निकालने का एक तरीका होता है, उसमें हमें जो भी दिया है उसका हम सम निकाल लें और डिवाइडेड बाई जितने भी ये नंबर थे उससे हम डिवाइड कर दें, एन से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो हमें क्या करना होगा कि seventy one plus seventy three plus seventy nine plus eighty three plus eighty nine, इन सभी को ऐड कर लें और ये कितने हैं, one two three four five, five हैं तो हम फाइव से डिवाइड कर दें।
तो इसका सम जो है थ्री नाइन्टी फाइव आता है। थ्री नाइन्टी फाइव को अगर हम फाइव से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, सेवेंटी नाइन आ जाएगा। ठीक है, अब सेवेंटी नाइन आया और सेवेंटी नाइन यहाँ पर ऑप्शन में नहीं है। ठीक है, तो इसमें क्या है, इसका आंसर तो सेवेंटी नाइन ही होगा और यहाँ पर ऑप्शन में नहीं दिया है, तो यूजीसी ने इसको जो है सभी को इसके नंबर दिए थे। ठीक है, तो इसका आंसर सेवेंटी नाइन है जो कि गिवन ऑप्शन में नहीं है। Now next question पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें क्या कहता है, इसमें दिया हुआ है कि if someone sell an item at the cost of twelve hundred, ठीक है, with a loss of twenty five percentage, यानी कि कोई पर्सन जो है सेल करता है किसी चीज़ को बारह सौ रुपये में, जहाँ पर वो लॉस बियर करता है पच्चीस परसेंट का। ठीक है, at what cost he or she should sell sold to get the profit thirty percentage. तो देखिए ये एक प्रॉफिट एंड लॉस का क्वेश्चन है जहाँ पे हमें परसेंटेज को थोड़ा सा समझना आना चाहिए। तो यहाँ पे कह रहा है कि uh, जो भी जो भी सेलिंग प्राइस है वो मेरा कितना है, बारह सौ रुपये है। ठीक है, लेकिन ये क्या है, ये हमारे कॉस्ट का, ये हमारी जो भी कॉस्ट प्राइस थी, जो भी मेरी कॉस्ट थी उस पर्सन की, जो भी कॉस्ट थी उसका, उससे वो पच्चीस परसेंट का लॉस बियर कर रहा है। ठीक है, मतलब कॉस्ट का पच्चीस परसेंट का लॉस, यानी कि हंड्रेड में से ट्वेंटी फाइव माइनस करेंगे तो कितना आएगा, सेवेंटी फाइव आएगा, यानी कि कॉस्ट का सेवेंटी फाइव परसेंट जो है वो बारह सौ रुपये है। ठीक है, तो कॉस्ट कितनी होगी, कॉस्ट निकाल लेते हैं, यानी कि कॉस्ट प्राइस कितनी होगी। तो निकालने के लिए हमें यहाँ पे ट्वेल्व हंड्रेड मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे hundred divided by seventy five करेंगे। अब ट्वेंटी फाइव की टेबल पढ़ते हैं तो थ्री से ये कैंसिल हो जाएगा और फोर से ये कैंसिल हो जाएगा और थ्री से ट्वेल्व भी कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे फोर आ जाएगा। मतलब कॉस्ट प्राइस कितनी थी, फोर फोर जा सिक्सटीन हंड्रेड थी। ये हमारी क्या आ गई, कॉस्ट प्राइस आ गई। ठीक है, तो अब हमें क्या करना होगा, हमने कॉस्ट प्राइस तो निकाल ली, अब ये कह रहा है कि हमें ये चीज़ पता करनी है कि वो कितने प्राइस पे सेल करे जिससे कि उसको थर्टी परसेंट का फ़ायदा हो जाए। जैसे देखिए इसको समझा देती हूँ आपको। जैसे अगर ये नंबर लाइन है, समझ लीजिए यहाँ पर आती है कॉस्ट, अब इधर जितना भी जाएंगे तो यहाँ पर होता है प्रॉफिट और इधर जाते हैं तो होता है लॉस। ठीक है, यहाँ पे वो बेच रहा था सेवेंटी फाइव परसेंट अपनी कॉस्ट के सेवेंटी फाइव परसेंट कॉस्ट पे बेच रहा था। अब वो आपसे पूछ रहा है कि यहाँ पर मतलब तीस परसेंट का उसको फ़ायदा हो जाए, यानी कि कितना हो जाएगा यहाँ पर, ये अगर हंड्रेड परसेंट था तो उसमें थर्टी परसेंट हम और ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, one hundred and thirty percentage हो जाएगा। ठीक है, तो अब हमें क्या निकालना है, जो भी कॉस्ट थी हमारी, जो भी कॉस्ट प्राइस थी उस कॉस्ट प्राइस में हम थर्टी परसेंट ऐड कर दें, ठीक है। तो ये तरीका हो सकता है कि कॉस्ट प्राइस का जो है हम थर्टी परसेंट निकालें और उसमें ऐड कर लें, ठीक है। या फिर हम ऐसे भी कर सकते हैं कि कॉस्ट प्राइस का हम वन हंड्रेड थर्टी परसेंट सीधा सीधा निकाल लें, ठीक है। तो कॉस्ट प्राइस कितनी है, सिक्सटीन हंड्रेड का वन हंड्रेड थर्टी परसेंट, एक सौ तीस परसेंट निकाल लें, तीस हमने जोड़ दिया उसकी कॉस्ट में, ठीक है, तीस परसेंट हमने ऐड कर दिया। अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, जीरो जीरो यहाँ कैंसिल हो जाएगा और sixteen multiplied by one three zero, ठीक है। तो इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ये हो जाएगा टू ज़ीरो एट ज़ीरो, ठीक है। तो उसको two zero eight zero price पर जो है अपना सामान बेचना चाहिए, जिससे कि वो थर्टी परसेंट का फ़ायदा उठा सकता है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें क्या कहता है, यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। स्टेटमेंट वन है कि at eight point five five percentage rate of simple interest at a certain sum will be doubled in twelve year. तो दो स्टेटमेंट है, वन बाय वन करके हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए सिंपल इंटरेस्ट की बात कर रहा है, तो सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है? सिंपल इंटरेस्ट जैसे कि अगर आप कहीं पे भी पैसा वगैरह अपना जमा करते हैं तो उस पर आपको कुछ ना कुछ इंटरेस्ट मिलता रहता है, वही सिंपल इंटरेस्ट है। अब सिंपल इंटरेस्ट निकालने का एक फॉर्मूला है, प्रिंसिपल होता है यानी कि जो भी अमाउंट हम इन्वेस्ट कर रहे हैं कहीं पर और उस पर कुछ rate of interest, fix rate of interest होता है कि इतना इंटरेस्ट मिलेगा, पाँच परसेंटेज दस परसेंटेज, ठीक है। और किसी टाइम पीरियड के लिए हम जमा करते हैं कहीं पे, तो ये टी हो गया टाइम। ये सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला है जहाँ से हमें इंटरेस्ट निकल के आएगा, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में क्या कहता है कि कोई सम होगा, कोई अमाउंट होगा जो कि हम eight point five five percentage की रेट से जो है हम इन्वेस्ट करते हैं और वो डबल हो जाता है ट्वेल्व ईयर में, यानी कि वो कितना टाइम यहाँ पे कितना है, टाइम है यहाँ पे ट्वेल्व, ठीक है। अब इसको डिवाइड कर लेते हैं। जब इसको डिवाइड करेंगे, इसको सॉल्व करते हैं तो ये लगभग आता है one zero two P divided by hundred, ठीक है। लगभग इसको अगर हम कैंसिल करें तो कह सकते हैं कि जो इंटरेस्ट आ रहा है सिंपल इंटरेस्ट, वो लगभग पी के इक्वल है। पी यानी कि प्रिंसिपल, जो हाँ जो अमाउंट हमने रखा था, ठीक है। तो इतना इंटरेस्ट हो गया, जैसे सौ रुपये मैंने कहीं रखे थे और बारह साल के लिए रखे तो वो कितने हो गए, आ, फिर से वो सौ रुपये हो गए, मतलब उतना ही प्रिंसिपल बन गया जितना कि मैंने रखा था अमाउंट इनिशियली। तो क्या हो जाएगा, वो डबल हो जाएगा ना। अब टोटल अमाउंट क्या होगा, टोटल अमाउंट जो भी होता है टोटल अमाउंट अगर निकालना हो तो जो भी प्रिंसिपल था उसमें जो भी सिंपल इंटरेस्ट आया उसको ऐड कर देते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर हमारा जो सिंपल इंटरेस्ट आ रहा है वो क्या आ रहा है, पी आ रहा है, मतलब कि टोटल टू पी हो जाएगा। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक कह रहा है, क्योंकि यहाँ पर देखिए कि दो गुने से थोड़ा सा ज़्यादा ही आ रहा है, मतलब पी से पॉइंट समथिंग ज़्यादा है, one zero two upon hundred है, तो डिवाइड करेंगे तो पी समथिंग कुछ आएगा, तो लगभग उतना इंटरेस्ट तो वो अर्न कर ही ले रहा है। सो ये स्टेटमेंट तो एकदम ठीक कह रहा है, इसमें कोई भी गड़बड़ी नहीं है। Now next next statement है, उसमें क्या कहता है, in three year one thousand will become तेरह सौ इकतीस। ठीक है, तीन साल में एक हज़ार रुपये तेरह सौ इकतीस हो जाते हैं एट the compound interest, जहाँ पे रेट जो है वो टेन परसेंटेज का है। तो दूसरा जो क्वेश्चन है वो आपका कंपाउंड इंटरेस्ट का है। ठीक है, तो कंपाउंड इंटरेस्ट के लिए फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना है कि अमाउंट is equal to, इसका एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है, यहाँ पे प्रिंसिपल लिखते हैं वन प्लस are जो कि आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है, अपॉन में हंड्रेड मल्टीप्लाइड बाई टी या एन लिखा होता है। तो इससे हम टोटल अमाउंट पता कर लेते हैं। तो ये कहता है कि जो पी है ये आपका पी दिया हुआ है, प्रिंसिपल वन थाउजेंड है। ठीक है, अब क्या करना है, वन प्लस are, are हमारा कितना है, टेन परसेंटेज है, टेन परसेंटेज है, और कितने साल के लिए, तीन साल के लिए जब हम जमा करते हैं, तो यहाँ से हमें अमाउंट निकाल लेना है। सिंपल है बहुत ही, सो सिंप्लीफाई करेंगे, यहाँ जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, टेन प्लस वन इलेवन। ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा इलेवन अपॉन में टेन, इसकी पावर थ्री हो जाएगी। ठीक है, इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो यहाँ पर आएगा one thousand eleven into eleven into eleven divided by यहाँ पे थ्री जीरो, तो ये और ये तो कैंसिल हो जाएगा, थ्री टाइम इलेवन है, तो जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो one twenty one multiplied by eleven which is equal to one three three one. ठीक है, ये होता है। तो ये बात बिल्कुल ठीक कह रहा है, ये स्टेटमेंट भी एकदम सही है, हमने चेक कर लिया कि हाँ इतना ही आंसर आता है। तो हमने देखा कि दोनों ही इक्वेशन हमारी दोनों ही क्वेश्चन हमारे सही है, स्टेटमेंट सही है। सो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, बोथ स्टेटमेंट are true. ठीक है, एक तो ये तरीका हो गया इसको सॉल्व करने का। अच्छा, एक और तरीका है जो कि मैं आपको बताना चाहती हूँ। देखिए, जब भी आपसे पूछे ना कि सम डबल हो गया है और सिंपल इंटरेस्ट के थ्रू डबल हुआ है, ठीक है, तो वहाँ पे कभी कभी क्या होता है कि कहता है कि डबल हो जाता है और उसका रेट अगर आपसे पूछ ले तो एक फार्मूला आपको ध्यान में रखना है। अगर आप रख सकते हैं तो ठीक है, वरना कोई इतना ज़रूरी नहीं है, आप सिंपल वाले से भी करेंगे तो भी हो जाएगा। हंड्रेड इंटू एस I यानी कि सिंपल इंटरेस्ट हो गया, डिवाइडेड बाय जो भी सम है यानी कि ब्रैकेट में कह सकते हैं प्रिंसिपल है, मल्टीप्लाइड बाय जो भी आपको टाइम दिया हो, ये फॉर्मूला अगर आप याद रखें तो भी इससे हो जाएगा। देखिए मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ पर क्या दिया हुआ है, हंड्रेड है, ठीक है। अब ये जो सिंपल इंटरेस्ट है, यानी कि यहाँ पे बात कह रहा है जब भी डबल के लिए बोले कि टू टाइम डबल हो जाता है या टू टाइम्स हो जाता है, ठीक है, तो आप इसको लगाएंगे। यानी कि अब सिंपल इंटरेस्ट क्या हो जाएगा, जो भी हमारा सम था, यानी कि जो भी यहाँ पर प्रिंसिपल है वही हमारा सम हो जाएगा और वही हमारा इंटरेस्ट होगा, ठीक है। और टाइम कितना है, ट्वेल्व ईयर है। अब ये पी एंड पी तो कैंसिल हो जाएंगे। हंड्रेड डिवाइडेड बाई अगर हम ट्वेल्व करते हैं तो कितना परसेंटेज आता है। क्वेश्चन है जो कि फोर्थ क्वेश्चन, इसमें क्या कहता है कि which of the following statement are correct, इनमें से कौन सा करेक्ट है हमें ये बताना है। सो, इसमें जो पहला स्टेटमेंट है वो क्या कहता है, the sum of three consecutive multiplies of three is seventy two, the largest number is twenty seven. यानी कि कहना चाहता है कि कोई तीन के कंजिक्यूटिव, यानी कि तीन के मल्टीपल हैं जो कि कंजिक्यूटिव यानी कि एक के बाद एक आने वाले, अगर उनको ऐड किया जाए तो सेवेंटी टू आता है। तो क्या जो लार्जेस्ट नंबर है वो ट्वेंटी सेवन है, ये हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, जैसे कि तीन का कुछ ऐसे कोई नंबर होगा, जो पहला नंबर होगा थ्री का मल्टीपल क्या होगा, थ्री इंटू एक्स हो सकता है, ठीक है। दूसरा क्या होगा, थ्री इंटू एक्स में वन ऐड कर दें, क्योंकि कंजिक्यूटिव, जब भी कंजिक्यूटिव लिखा होगा तो मतलब आपको नेक्स्ट वाला नंबर लेना है। और फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्स प्लस टू लिख दें, और इन सभी का सम कितना है, सेवेंटी टू है, ठीक है। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर है three x plus three x plus three, ठीक है। थ्री को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री एक्स और थ्री टू जा six is equal to seventy two हो गया। अब इन सभी को ऐड करते हैं, three x three x three x कितना हो जाएगा, nine x plus six plus three nine is equal to seventy two, ठीक है। ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब nine x is equal to seventy two minus nine which is equal to sixty three हो गया, ठीक है। तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, sixty three divided by nine, और इसको सॉल्व करते हैं तो सेवन आता है। यानी कि जो सबसे जो जो सीरीज होगी, जो तीन नंबर होंगे वो कौन से होंगे, three multiplied by seven, three multiplied by eight और थ्री मल्टीप्लाइड बाई नाइन, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में कह रहा है कि जो लार्जेस्ट नंबर है वो ट्वेंटी सेवन है, ठीक है। ये बात बिल्कुल ठीक कह रहा है। अगर इसी क्वेश्चन में ये पूछ लेता कि स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा है तो क्या कह देते हम लोग, ट्वेंटी वन, ठीक है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन आप अब इससे समझ गए होंगे कॉन्सेप्ट को।
Now next question है, इसमें क्या कहता है, मतलब नेक्स्ट जो स्टेटमेंट है, a number when multiplied by thirteen is increase by one eighty. कह रहा है कि कोई नंबर है जिसको कि हम थर्टीन से जब मल्टीप्लाई करते हैं तो वो नंबर जो है इंक्रीज हो जाता है वन एट्टी से। तो क्या वो नंबर तेरह है? तो हम देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे कह रहा है कि thirteen x is equal to x plus one eighty, ठीक है, यानी कि इस x को इधर ले जाएंगे तो ये हो जाएगा twelve x, twelve x is equals to one eighty. अब x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, one eighty divided by twelve, ये फिफ्टीन आ रहा है, ठीक है। तो वो नंबर क्या होगा, वो नंबर आपका फिफ्टीन होगा, ठीक है। x को, x क्या आएगा आपका, x fifteen आ रहा है, यहाँ पर दिया हुआ है थर्टीन, इसका मतलब ये वाली स्टेटमेंट तो क्या हो गई, रॉन्ग हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर देखें तो ये वाली statement A is correct but B is wrong. B वाले सभी स्टेटमेंट को हमें कट करना होगा, बट ए तो सही है ही है, बट अभी भी हमें चेक करना पड़ेगा कि सी वाली जो स्टेटमेंट है वो सही है या फिर नहीं। तो इसमें क्या कहता है, the average of first twenty multiples of seven is seventy three point five. ये कहता है कि जो ट्वेंटी मतलब फर्स्ट जो सेवन के मल्टीपल है, यानी कि फर्स्ट सेवन का मल्टीपल हो जाएगा सेवन खुद, फिर फोर्टीन, इस तरह से सेवन की टेबल हमें पढ़नी है ट्वेंटी तक, फिर उनका क्या करना है, उनको हम ऐड करें और फिर हम उसको एवरेज निकालें। तो हम चेक करें कि ये एवरेज क्या यही है या कुछ और है। तो ये तरीका तो थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, एक सिंपल तरीका है, हम एनटीए से ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो भी क्वेश्चन आ रहे हैं, जो भी लास्ट ईयर आए, या तो वैसे क्वेश्चन आएंगे या फिर एक लेवल थोड़ा सा प्लस होके आ सकता है Maths में, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, एक सिंपल सा फॉर्मूला मैं आपको बता देती हूँ कि जब भी आपको सम निकालना हो, किसी भी सीरीज़ का सम निकालना हो, तो आप कैसे निकाल सकते हैं। सम निकालने के लिए सिंपल है कि जितने भी उस सीरीज़ में टर्म है, तो यहाँ पे टर्म कितने हैं, ट्वेंटी हैं, ठीक है, ठीक है। और जो फर्स्ट टर्म है, देखिए बेसिकली जो ये सम का फॉर्मूला है ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के सम का फॉर्मूला है, जो कि बहुत ही सिंपल है और आप इसको हर जगह लगा सकते हैं। आप कहाँ पे लगा सकते हैं, जब भी आपको सम निकालना हो तो जिनका डिफरेंस जो है सेम आ रहा हो तब आप इस फॉर्मूले को लगाएंगे। तो जो ये ए है ये उस सीरीज का पहला टर्म होगा, ठीक है, फर्स्ट टर्म होगा, और ये जो डी है वो डिफरेंस होगा, यानी कि फर्स्ट फर्स्ट वाला जो भी आपको सीरीज का फर्स्ट टर्म और सेकेंड टर्म के दो, जो कोई भी दो टर्म के बीच का जो डिफरेंस है वो यहाँ पर आपको लिखना होगा, और एन इस पूरी सीरीज में जितने भी नंबर ऑफ टर्म्स होंगे उसको। तो एस एन यानी कि ये क्या है, ये सम है, सम is equal to series की सम is equal to जो भी जितने भी उसमें टर्म्स होंगे, यानी कि यहाँ पर आके कितने हैं, ट्वेंटी तक हमें चेक करना है, तो एन हमारा यहाँ पे ट्वेंटी है।
और जो फर्स्ट टर्म है वो सेवन खुद होगा, ठीक है। और यहाँ पे n कितना, फिर से यहाँ पे हम ट्वेंटी ही लिखेंगे और वन की जगह पे वन, तो ट्वेंटी माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। डिफरेंस जो भी है हमारा डिफरेंस कितना है, सेवन की टेबल हमें पढ़ते जानी है ट्वेंटी तक, तो डिफरेंस हमारा कांस्टेंट है, तभी हम ये फॉर्मूला लगा सकते हैं। तो ये आपका फॉर्मूला बन गया, ठीक है। इस फॉर्मूले को अगर आप ध्यान में रख लेंगे, ये बिल्कुल भी आप पहली बार देख रहे होंगे तो आप बिल्कुल भी मत डरिएगा इस फॉर्मूले से, क्योंकि ये बहुत ही आसान है। आप इसको लगा सकते हैं हर एक जगह जहाँ पे भी आपको सम निकालना हो और डिफरेंसेस सेम आए, हर एक टर्म का डिफरेंस कांस्टेंट हो, तो आप इसको लगा सकते हैं। तो सम क्या आएगा, sum sum is equal to, इसको सॉल्व कर लेते हैं, यहाँ पे टेन आ जाएगा, तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन प्लस यहाँ पे कितना है नाइनटीन मल्टीप्लाइड बाई सेवन, ठीक है। तो ये हो जाएगा टेन और ये fourteen plus nineteen into seven one thirty three, फिर टेन और इसको ऐड करेंगे और जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो वन फोर्टी सेवन ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसका एवरेज निकालना है। तो एवरेज निकालने के लिए क्या करना होगा, क्योंकि इसमें ट्वेंटी टर्म थे तो हम ट्वेंटी से इसको डिवाइड कर देंगे, जीरो जीरो कैंसिल, सेवन और ये सेवेंटी थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। तो एवरेज कितना आता है सेवेंटी थ्री पॉइंट फाइव और हमारे क्वेश्चन में कितना दिया हुआ है सेवेंटी थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट, ये वाला स्टेटमेंट आपका सही है। सो ए एंड सी ये दोनों आपके करेक्ट हैं। सो आंसर यहाँ पे थर्ड वाला हो जाएगा, ठीक है, third is the answer. Now next question जो कि फिफ्थ क्वेश्चन है, इसमें क्या कहता है, यहाँ पर कहता है when a sum of money was distributed to twelve boys instead of sixteen boys, each got forty more. देखिए कोई भी पैसा है, कोई भी सामान है, अगर आप चार लोग में डिवाइड करें तो और छः लोग में डिवाइड करें तो, जब चार में डिवाइड करेंगे तो लोगों को ज़्यादा ज़्यादा मिलेगा और अगर छः लोग में डिवाइड करेंगे तो कम कम मिलेगा, ठीक है। तो कोई भी सम होगा, आ, कोई भी मनी होगी, let suppose कि वो एक्स अमाउंट ऑफ मनी होगी, जब उस एक्स अमाउंट को हम ट्वेल्व लोगों में डिवाइड करते हैं तब कुछ भी मिलता होगा, ठीक है। यानी कि ये एक पर्सन का निकल के आ रहा है कि एक पर्सन को कितना अमाउंट मिलेगा, और वही सम ऑफ मनी जब हम सिक्सटीन लोगों में डिवाइड करते हैं तो कुछ अमाउंट मिलता होगा। अब यहाँ पर जो आपका एक्स बाई ट्वेल्व वाला केस है, इसमें क्या होगा, पैसे ज़्यादा मिलेंगे, और इसमें क्या होगा, जो x by divide by sixteen है इसमें पैसे कम मिलेंगे। तो इसमें एक पर्सन की वैल्यू हम बता रहे हैं कि एक पर्सन को इतना अमाउंट मिलेगा, जो भी सम अगर हम सिक्सटीन से डिवाइड करें तो एक पर्सन को इतना मिलेगा। अब यहाँ पर कह रहा है कि फोर्टी इधर जो है फोर्टी ज़्यादा मिलता है, अगर हम इसमें फोर्टी ऐड कर दें तो ये सेम हो जाएगी बात, अब अमाउंट सेम हो गया।
तो अब इसको सॉल्व कर लें, सिंपल सी इक्वेशन बन गई, इसको सॉल्व करना, अब इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। तो x upon twelve, अब इसको इधर ले आएंगे इक्वल टू के, इधर सिक्सटीन हो जाएगा और ये फोर्टी। एल सी एम लेना है यहाँ पे। एल सी एम लेने का देखिए बहुत आसान तरीका होता है, क्योंकि इसको आप ब्रेक डाउन कर सकते हैं। फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व हो गया और यहाँ पे क्या हो गया, फोर और फोर फोर ज़ा सिक्सटीन होता है। तो एल सी एम आप सिंपल ऐसे लिया करिए, देखिए फोर फोर ये दो चीज़ें और एक ही, देखिए कैसे, मतलब जो कॉमन चीज़ थी आपने यहाँ पर लिख ली, एक ये फोर ले लिया, एक ये फोर ले लिया और ये थ्री ले लिया। अब यहाँ से समझ में आया कि जो ये ऊपर वाला x है ये वाला, इसमें हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, फोर से, और यहाँ पर क्या नहीं था नीचे, थ्री नहीं था ना जो मैंने यहाँ पर लिया, तो यहाँ पे थ्री नहीं था, तो इसको हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री एक्स से। तो अब ये क्या हो गया, x upon divided by sixteen multiplied by three, ये चीज़ आ गई जो कि फोर्टी के इक्वल है, ठीक है ना, ये आपका फोर्टी के तो इक्वल था। तो अब इसको सॉल्व कर लेंगे, x की वैल्यू आपको पता चल जाएगी, x यहाँ पे हो जाएगा forty eight multiplied by forty, ठीक है। तो इसको जब मल्टीप्लाई करते हैं तो वन नाइन टू ज़ीरो ये आपका आंसर आता है, वन नाइन टू ज़ीरो ये आपका ऑप्शन टू में है। So second is the answer. Now next question जो कि सिक्स्थ क्वेश्चन है, इसमें क्या कहता है, यहाँ पर दिया हुआ है the age of Lokendra and Dharmendra, दो पर्सन है, ठीक है, उनकी एज का यहाँ पर रेशियो दिया हुआ है, ठीक है। तो हम ऐसे लोकेंद्रा को एल लिख लेते हैं और धर्मेंद्रा को डी लिख लेते हैं। उनकी एज कितनी है, सिक्स बाई फाइव, ये रेशियो में दी हुई है, तो कितनी होगी, कोई एक कॉमन मल्टीपल से मल्टीप्लाई किया गया होगा, तो टोटल एज हमने यहाँ पर लिख ली, ठीक है। And sum of their age is forty four year, यानी कि six x plus five x, इन दोनों को जब हम सम करते हैं तो वो कितना है, फोर्टी फोर ईयर है। What will be the ratio their age after four year, चार साल बाद उनकी एज का क्या रेशियो होगा ये हमें बताना है। तो सिक्स प्लस फाइव एक्स करेंगे तो eleven x is equal to forty four. हम यहाँ से एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं ना, forty four divided by eleven करेंगे तो फोर आ जाएगा, एक्स की वैल्यू आ गई, ठीक है। तो अब जो लोकेंद्रा है उसकी अभी वैल्यू, अभी उसकी एज कितनी है, six multiplied by four twenty four year है। और जो आ, क्या है धर्मेंद्रा है उसकी एज कितनी है, five multiplied by four twenty year है। अब कह रहा है कि चार साल बाद, तो चार साल बाद दोनों की ही एज में हम फोर फोर ऐड कर दें तो लोकेंद्रा की चार साल बाद यानी कि फोर ईयर लेटर क्या एज होगी लोकेंद्रा की, ट्वेंटी एट, और धर्मेंद्रा की क्या हो जाएगी, धर्मेंद्रा की हो जाएगी ट्वेंटी फोर, ठीक है। अब इसको कैंसिल आउट कर लेते हैं, तो क्या आता है seven is to six, seven is to six यानी कि जो थर्ड ऑप्शन है आपका सेवन बाई सिक्स, ये आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा। ठीक है, now next question है जो कि सीरीज का सेवेंथ क्वेश्चन, यहाँ पर क्या कहता है, एक सीरीज दी हुई है नाइन एटीन थर्टी सिक्स, ऐसे एक कंटिन्यूएशन में एक सीरीज दी हुई है, यानी कि आप देखें तो नाइन मल्टीप्लाइड बाई टू है, नाइन टू ज़ा एटीन, यहाँ पे भी टू से मल्टीप्लाई किया जा रहा है। ठीक है, तो what will be the eleventh term, sorry कह रहा है कि ट्वेल्थ टर्म कौन सा होगा, ये ये जानना चाहता है। ठीक है, तो सीरीज क्या है हमारी नाइन इंटू वन, ठीक है, या ऐसे कह सकते हैं नाइन इंटू टू की पावर ज़ीरो। किसी की भी कुछ भी लिखा हो उसकी पावर ज़ीरो है, उसकी वैल्यू हमेशा वन होगी कहीं पर भी, ये आप नोट डाउन कर लीजिए। ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा नाइन। अब नाइन यहाँ पर क्या है टू की पावर वन तो आता है एटीन, नाइन इंटू टू की पावर यहाँ पर कितना हो जाएगा टू लिख दे। ठीक है, तो कितना आता है थर्टी सिक्स। इस तरह की ये एक सीरीज बन रही है आगे कंटिन्यूएशन में। तो कह रहा है कि ट्वेल्थ टर्म क्या होगा। अब अगर फर्स्ट टर्म क्या है नाइन मल्टीप्लाइड बाई टू की पावर जीरो नाइन, तो जो ट्वेल्थ टर्म है वो क्या होगा नाइन मल्टीप्लाइड बाई टू की पावर एक कम कर देना, यहाँ पर जो भी दिया हुआ है ट्वेल्व माइनस वन कर देना। देखिए ना यहाँ पे कौन सा टर्म था, ये थर्ड टर्म था। थर्ड टर्म में हम यहाँ पर क्या लिखे हैं टू की पावर टू से मल्टीप्लाई कर रहे थे ना, तो यानी कि नाइन मल्टीप्लाइड बाई टू की पावर इलेवन। ठीक है, अब इसको सॉल्व करके जो भी आंसर आएगा वो आपका मतलब आंसर हो जाएगा। सो, वहाँ पर आपका आता है फोर्थ वाला ऑप्शन। ठीक है, now next question है जो कि यहाँ पर एट्थ क्वेश्चन है, इसमें क्या कहता है the rate of simple interest in two bank A and B, दो बैंक हैं उनका जो सिंपल इंटरेस्ट का रेशियो है वो फाइव is to four है, फाइव is to four है। अब कहता है कि a person want to deposit his total saving in two bank in such a way that he receive the equal half yearly interest from both. मतलब कुछ सम था ये, मतलब कुछ सम था, ठीक है, उस सम को कुछ टू पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, कह सकते हैं एक पी वन हो गया एक पी टू। ठीक है, अब कह रहा है कि हम इस तरह से जो है डिवाइड करें सम को जिससे कि जो भी हमें मिलने वाला इंटरेस्ट है वो दोनों ही जगह से हमको सेम मिले। तो ऐसा अब पहले तो हमें सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला पता होना चाहिए, क्या होता है P into R into T। ठीक है, यही होता है सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला। तो जहां पर पहला सम क्या आएगा पी वन, टाइम दोनों में सेम ही है, ठीक है, और एक में रेशियो कितना है, एक में है फाइव एक्स, ठीक है, divided by hundred. और जो दूसरा वाला है, ठीक है, ए इंटू बी में ही पूछ रहा है रेशियो, तो कोई दिक्कत नहीं है। जो दूसरा वाला है बी है, वहाँ पर हम पी टू ले लेते हैं, प्रिंसिपल टू होगा वहाँ पे, टाइम दोनों में सेम ही रहने वाला है, और कितना है four x divided by hundred. ये हमारी सिंपल सी इक्वेशन बन गई। अब हम यहाँ पे टी और टी को कैंसिल कर सकते हैं, एक्स और एक्स को कैंसिल कर सकते हैं, हंड्रेड और हंड्रेड को कैंसिल कर सकते हैं। तो क्या आएगा यहाँ पे P one upon P two. अब पी वन इक्वल में क्या है यहाँ पे फोर है, और ये वाला फाइव जो बच गया वो यहाँ लिखते हैं, ठीक है। तो सम को हमें किस रेशियो में डिवाइड करना होगा, फोर is to five के रेशियो में। फोर is to five आपका थर्ड ऑप्शन में है। ये जो आया प्रिंसिपल वन और principal two, part of principal one यानी कि फोर एक्स, जो भी सम होगा हमको उसको फोर is to five के रेशियो में डिवाइड करना होगा, ठीक है। तो third is the answer. Now next question, ये भी काफी अच्छा क्वेश्चन है, इसको देखते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है। थ्री ग्लासेस हैं, three glasses are filled with a mixture. तीन ग्लासेस हैं जिसमें मिक्सचर है किसका, मिल्क और वाटर का, ठीक है। दूध और पानी का जो रेशियो है वो है, तीन ग्लासेस में अलग अलग रेशियो दिया हुआ है। एक रेशियो है four is to three, five is to four और six is to seven respectively. अब इन सभी को एक बड़े बर्तन में डाला जाए, ठीक है, एक सिंगल वेसल में डालते हैं, then ratio of water to milk पूछा है, ठीक है। तो इसको सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ पर जो पहला है ग्लास वन, उसमें क्या रेशियो दिया हुआ है, फोर is to three का रेशियो है, ठीक है। ग्लास टू है उसमें क्या रेशियो है, जो भी हमारा रेशियो है वो हमारा मिल्क एंड वाटर का रेशियो है। नेक्स्ट है यहाँ पे four is to sorry five is to four का रेशियो है, और जो ग्लास थ्री है इसमें क्या है, सेवन is to six का रेशियो है, ठीक है। तो जो भी अब हम निकाल लें, ये वाला हमारा मिल्क है और इधर वाला हमारा वाटर है। तो जब भी हम किसी बर्तन में डालेंगे तो उसमें मिल्क कितना होगा, उस बर्तन में मिल्क कितना होगा ये हम चेक कर लें। तो इसको निकालने के लिए जो यहाँ पे मिल्क का रेशियो था वो तो है फोर, और कितने में, ये कितने में था, फोर प्लस थ्री में था, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे मिल्क कितना है, फाइव है, और कितने में है ये, फाइव प्लस फोर। नेक्स्ट यहाँ पे अगर देखें तो कितना है मिल्क हमारा है seven by seven plus six, यानी कि कितना हो गया मिल्क का ratio four upon seven plus five upon nine plus seven upon thirty, ये हो गया हमारा मिल्क उस पॉट में, ठीक है। अब यहाँ पे हम देख लें कि वाटर का क्या रेशियो होगा। तो वाटर का निकालने के लिए हम कैसे देखेंगे, पहले वाटर वाला लिख लें। ग्लास वन में वाटर कितना था, तीन था और तीन रेशियो में था, और कितने टोटल रेशियो थे, थ्री प्लस फोर, ठीक है। प्लस नेक्स्ट वाला अब वाटर कितना है, फोर है और फाइव प्लस फोर प्लस यहाँ पर कितना है, six divided by seven plus six, तो कितना हो जाएगा ये three by seven plus four by nine plus six by thirty, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका वाटर का रेशियो। अब क्वेश्चन में क्या कह रहा है, वाटर टू मिल्क का रेशियो बताना है, यानी कि ये वाला पोर्शन आपका वाटर का है तो ये पहले आ जाएगा, ये वाटर वाली चीज़ है, और ये रेशियो आपका मिल्क वाला है। तो यानी कि three plus four plus seven, अगर आप देखें तो नीचे वाले सेम है, seven nine thirteen seven nine thirteen, तो three plus four plus six ये जो है ये पहले आएगा, तो थ्री फोर और सिक्स ये वाला आपका पहले आएगा, और four five seven four five seven जो आपका यहाँ पे आया था रेशियो, ये आपका जो है मिल्क का रेशियो है जो कि बाद में आएगा, फोर फाइव सेवन जो कि बाद में आएगा। तो ये आपका ऑप्शन फोर में दिया हुआ है, so four is the answer, ठीक है। ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, आप इसको अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए। Now next question जो कि टेंथ क्वेश्चन है, इसमें क्या कहता है, ये कहता है कि a certain culture of bacteria quadruple quadruple मतलब कि फोर टाइम्स हर are में बढ़ रहे हैं, हर आर में फोर टाइम्स जितना भी था उसका फोर टाइम हो जाते हैं, ठीक है, किसी कंटेनर में। With this bacteria was half full at ten P M. रात के दस बजे एक कोई कंटेनर था, उसमें आधा मतलब वो भर जाता है, तो किस टाइम पर वन बाई एट जो है रहा होगा, इस पूरे ग्लास का किस टाइम वन बाई एट मतलब इस पूरे कंटेनर का वन बाई एट रहा होगा किस टाइम पे, ये बताना है। मतलब कि अगर हाफ होता है टेन पी एम पे, ठीक, हमसे ये जानना हमसे ये जानना चाहता है कि वन बाई एट कब रहा होगा। तो अगर आप देखें कि वन बाई एट जो है वो अगर हर बार कितना होता है, हर टाइम जो है अपने उसका जो है क्वार्टर यानी कि फोर टाइम बढ़ता है, ठीक है, फोर टाइम जो है वो बढ़ता है। तो फोर टाइम जब बढ़ेगा तो ये क्या हो जाएगा, one by eight multiplied by अगर हम फोर करें तो कितना हो जाएगा, ये वन बाई टू हो जाएगा। यानी कि एक घंटे एक घंटे में वो फोर टाइम्स बढ़ता है। तो जस्ट ठीक एक घंटे पहले की अगर मैं बात करूं, इससे यहाँ पे आने के लिए हमें एक घंटे पहले को देखना है। तो अगर टेन पी एम पे वन बाई टू रहा है तो नाइन पी एम में कितना रहा होगा, वन बाई एट रहेगा। सो यहाँ पर आंसर आपका नाइन पी एम हो जाएगा, ठीक है, nine P M is the answer. So friends, इस वीडियो में इतना ही। I hope कि आपको ये टेन क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा, और समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपना कमेंट ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि मुझे पता चले कि आपने ये वीडियो देखा है, ठीक है, और कितना आपके लिए हेल्पफुल रहा है ये भी मैं समझ पाऊँगी। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, and thank you so much for watching this video.